वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। और हम नावल पढ़ रहे थे Batamiz ishq, जिसके राइटर हैं Radaba noreen। नए आने वाले व्यूअर से गुजारिश करूँगी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई आने वाली हर वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। आइए बढ़ते हैं अपने नॉवल की तरफ। फिर भी गो। क्या बात है? अरेजे ने शानजे से पूछा था, लेकिन वो अपनी पोजीशन में ही लेटी रही थी जैसे सो रही हो। शानजे, मैं बेवकूफ नहीं हूँ, मुझे पता है तुम जाग रही हो, तो प्लीज बनो मत, सीधी तरह शराफत से बताओ मुशरिफ क्यों सूजा हुआ है? इसने शानजे की ओढ़ने वाली चादर खींची थी। वो जानती थी कि कुछ बात जरूर है। सुबह तक इसका मूड काफी फ्रेश था और वो काफी एक्साइटेड थी, पर जब से वापस आई थी ऐसा कुछ भी नहीं था। वो काफी सीरियस दिखाई दे रही थी और चुप चुप भी, और यही बात अरेजे को परेशान कर रही थी। अरेजे जाओ यहाँ से, मुझे कोई बात नहीं करनी, शानजे ने चादर सर तक खींचते कहा। ये तो मुझे पता है कि फिर यूसुफ ने कुछ किया होगा, पर क्या ये तो बता दो, वरना मुझे सारी रात नींद नहीं आएगी। अरेजे अपनी ही धुन में थी, इसलिए इसे एहसास नहीं हुआ कि मामला काफी सीरियस है। अपना मुंह बंद रखो और कोई जरूरत नहीं है इस बदतमीज जाहिल बेहुदा इंसान का नाम लेने की। आज के बाद अगर तुमने इसका नाम भी लिया ना तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। वो जो उठ बैठी थी दोबारा धप से तकिए पे लेट गई थी। वो तो अब भी कोई नहीं। चलो फिर बताओ मुझे क्या हुआ है? शानजे की रोनी सूरत देखकर इसने अंदाजा तो हो गया था कि बात काफी बिगड़ी हुई है, लेकिन वो जानती नहीं थी कि अभी इसने अपना दिल हल्का किया तो वो ऐसे ही खुद को तकलीफ देती रहेगी। अरे प्लीज मुझे कुछ भी नहीं करना, बस ओके मत बताओ, मैं भी नहीं बताऊंगी कि मैं भी बहुत उदास हूँ। मुझे तो लगा था कि हम अपना दुख शेयर कर सकते हैं, लेकिन ठीक है अगर तुम नहीं बताना चाहती तो मुझे भी क्या जरूरत पड़ी है। लोगों की बहनें इनकी बेस्ट फ्रेंड्स होती हैं और एक मेरी बहन है। अर्जे के लहजे में उदासी साफ झलक रही थी। क्या है यार, कभी तो समझा करो मेरे जज्बात को। बंदा सच में भी परेशान हो सकता है, दुखी हो सकता है, पर ये तुम्हारी फजूल किस्म की कॉमेडी, इससे तो अगले की हट जाती है। शानजे ने बैठे बैठे कहा था। अब क्या करूं, जो है बस यही है, इसी से गुजारा कर लो। अर्जे ने इसका मुंह चूमा था। अच्छा आप बस करो यार, ज्यादा प्यार मत दिखाओ, शानजे बनावटी गुस्से से बोला था। ठीक है तो फिर बताओ जल्दी से क्या हुआ है। ओके पहले तुम्हें एक कप चाय पिलाओगी अच्छी सी, शानजे ने फरमाइश की थी। वाह क्या मूड खराब है मैडम का, इससे तो अच्छा था तुम लेटी ही रहती। अरेजे को तब चढ़ी थी। कोई ऐसा गम नहीं है जिसमें तुम चाय भी ना छो, छोड़ दो। वो पाँव पटकती उठ गई थी। ऊपर ले आना, शानजे ने पीछे से कहा था और वो भी बाल लपेटती छत की तरफ बढ़ गई थी।
चाय तो सिर्फ बहाना था अरेजे से थोड़ी देर के लिए छुटकारा पाने के लिए, क्योंकि अभी तक वो खुद को ये बात तस्लीम नहीं कर पा रही थी कि ये सब सच है या झूठ। तो फिर वो अरेजे को क्या बताती? लेकिन यूसुफ ने खुद माना है इस बात में किसी कैसे नजरअंदाज कर सकती थी? क्यों किया इसने ऐसा? क्या वो इतनी नफरत करता था मुझसे? तो फिर वो सब क्या था जो मैंने उसकी आंखों में महसूस किया? क्या मुझसे कोई गलती हो गई है इसे पहचानने में? अभी तो भरोसा करने लगी थी इस पे और इसने एक आंसू अपनी हदूद से बाहर निकल गया था। शानजे बड़ी बेरहमी से इसे साफ किया था। ये लो गर्मा गर्म चाय। इसने एक कप शानजे को थमाया और दूसरा खुद लेकर बैठ गई थी। कितनी ठंडी हवा है ना? जानती हो हर मुश्किल अपने साथ आसानी लाती है। वैसे ही अल्लाह जी ने दिन के साथ रात बनाई है ताकि जब बंदा दुनिया की खुदगर्जी और बेमरवती से थक हार जाए तो रात को इसकी आगोश में अपने सारे दर्द छुपा दे। अक्सर जब हम दिन में बहुत गर्म होता है तो रात अल्लाह जी ठंडी कर देते हैं ताकि इनके बंदे इससे सुकून हासिल करें। देखो कितनी ठंडी हवा है ना। अर्जे शानसे को पुकारा था और वो सिर्फ हाँ में सर हिला सकती थी, जबकि ये चेहरा हनूज उतरा हुआ था। अर्जे को समझ नहीं आ रहा था कि वो कहाँ से बात शुरू करे। अगरचे बात का इसको इल्म नहीं था, पर इसके संगीन की नौइयत का इल्म जरूर हो गया था। अरेजे मुझे यूसुफ ने किडनैप किया था। शानजे की आंखों से आंसू टपके थे, जबकि वो कप को मुंह लगाते लगाते रुक गई थी और इसने शानजे को देखा था जैसे वो अभी कहेगी कि मैं मजाक कर रही हूँ, पर वहां ऐसी कोई भी असर नहीं था। शानजे हो सकता है तुम्हें कोई गलत फहमी नहीं हुई, इसने खुद माना है मेरे सामने। शानजे रोने लगी थी। प्लीज शानजे रो मत। तुमने पूछा क्यों किया इसने ऐसा? वो तो तुमसे नफरत करता है, वो मुझसे, इससे मजबूर होकर इसने ये सब किया। नहीं, जितना तुमने मुझे बताया है इसमें कोई भी ऐसी बात नहीं है जो इसका हाल दिल बयान ना करे। हो सकता है इसने गलती से, गलती से? तुम्हें सच में लग रहा है गलती से? ये एक सोचा समझा प्लान था, पूरी तैयारी के साथ किया गया प्लान। तुम जानती नहीं हो वो कैसे लोग थे, क्या करना चाहते थे मेरे साथ। और मैं तुम्हें याद है ना घर में कितना हंगामा हुआ था इस रोज, और इन सब इस यूसुफ की वजह से, और सबके सामने कितना अच्छा बन रहा था। पापा मम्मी जानी सब कितना शुक्रगुजार थे उसके। मैं बेवकूफ थी जो समझ नहीं पाई, मेरा दिमाग पे पर्दा पड़ गया था। और कौन हो सकता है जिससे मेरी यूनिवर्सिटी में दुश्मनी हो? शानजे तुम्हें इससे बात करनी चाहिए एक बार। तुम इसे, अरेजे ने बात संभालने की कोशिश की थी। बात? सीरियसली? क्या बात करूं मैं इससे? वो सब कुछ मान चुका है मेरे सामने, इसके पास कुछ नहीं है कहने के लिए सिवाय सॉरी के। शानजे प्लीज यार, ठंडे दिल से सोचो। मैं मानती हूँ इसने बहुत बड़ी गलती है, लेकिन हो सकता है कि जज्बात में आकर या गुस्से में इसने ये सब कर दिया हो। और ये वो तुम ये बात कैसे नजरअंदाज कर सकती हो कि इसने तुम्हें इन लोगों से बचाया भी और खुद घर छोड़कर गया। मैं इसकी वजह से मुसीबत में फंसी थी, कोई एहसान नहीं किया इसने ये सब करके।
शानजे अगर वो सच में नुकसान पहुंचाना चाहता तो तुम्हें बचाता ही क्यों? प्लीज अरेजे बस करो, मैं कुछ नहीं सोचना चाहती और ना सुनना चाहती हूँ। इसने मेरा भरोसा तोड़ा है, इसकी वजह से मेरे माँ बाप ने कितना कुछ सुना इस दिन, इसकी वजह से मैं वो वक्त कितनी अजियत से गुजारा है मैंने, तुम नहीं जान सकती, कभी नहीं। जब आदमी मेरे पैरों में छू रहा था तो कितनी अजियत हो रही थी मुझे, इनकी गंदी नजरें कितनी तकलीफ दे रही थी मुझे, कोई नहीं समझ सकता। वो रोने लगी थी। नफरत करती हूँ मैं इससे। ऐसे ने इससे गले लगाया था। वो जो कह रही थी गलत नहीं था। कोई भी लड़की अपनी इज्जत से बढ़कर किसी को नहीं चाह सकती, लेकिन फिर जाने क्यों दिल यूसुफ को पूरी तरह से कसूरवार नहीं मान रहा था। शानज़े प्लीज खुद को संभालो यार, जज्बात में कोई ऐसा फैसला मत करना कि बाद में तुम्हें पछताना पड़े। चल यार घर चलते हैं, बहुत देर हो गई है। मोहसिन ने यूसुफ को हिलाया जो बहुत देर से एक ही पोजीशन में बिना कुछ कहे बैठा था। पिछले पांच घंटों से वो समंदर की खाक छानने में मसरूफ थे और बिलाखिर थक हार कर एक कदरे सुनसान जगह पर बैठ गए थे। बस कर यूसुफ, क्या हो गया तुझे? मोहसिन सच में परेशान था। यूसुफ की हालत इसी से देखी नहीं जा रही थी। क्यों खुद को तकलीफ दे रहा है? हम बात करेंगे ना शानजे से। क्या बात? बात करने को बचा ही क्या है, सब तो खत्म हो गया है। मोहसिन को लगा इसकी आवाज किसी खाई से आ रही है। नफरत करती है वो मुझसे, मेरी शक्ल तक देखना नहीं चाहती। इसने मुझे सफाई देने का एक मौका तक नहीं दिया। वो समझती है वो आदमी मेरे भेजे हुए थे। कैसे वो सोच सकती है ये सब कुछ? देख यूसुफ, इसने सब इसका सोचा हुआ नहीं है। जितनी पुरएतमाद वो लग रही थी ना, इससे साफ जाहिर है कि वो सब जानती थी। लेकिन अगर वो सब जानती थी तो पहले कभी कुछ क्यों नहीं कहा? इसका मतलब है इसने किस-, किसी ने कुछ बताया है इसे, पर किसने? यूसुफ हैरान हुआ था। यही तो पता लगाना है, और ये सिर्फ शानज़े बता सकती है किसने इसे कुछ कहा है। और वो, वो तो मुझसे बात तक नहीं करना चाहती। मैं कैसे यकीन दिलाऊं उसे कि मेरा दिल बदल गया इसके लिए? कैसे बताऊं इसे कि मैं खुद को कभी माफ नहीं कर सका इस हरकत के लिए? कैसे बताऊं इसे कि इन लोगों को मैंने नहीं भेजा था? कैसे बताऊं कि जब इन लोगों ने इसे पकड़ा तो कितनी मौतें मरा था मैं? कैसे बताऊं इसे ये सब? कुछ समझ नहीं आ रहा। मानता हूं कि मैंने गलती की है, पर वक्त रहते मैंने इसे सुधारने की पूरी कोशिश की। मैं नहीं जानता था कि वो सब होगा। कैसे बताऊं, मैं खुद अब तक माफ नहीं कर सका इस सब के लिए। देख मेरी बात सुन। उसी ने दोनों हाथ इसके कंधे पर रखे थे। मैं हूं ना, पहले भी कहा था ना, अब भी कहता हूँ, शानज़े सिर्फ तेरी है और तेरी रहेगी। कैसे और क्या करना है तो मुझ पे छोड़ दे, इतना तो यकीन है ना मुझ पे। मोहसिन ने बहुत मोहब्बत से इसकी आंखों में देखा था और यूसुफ वो सिर्फ सर हिलाकर रह गया था। शानज़े यूं नहीं आ गई थी, लेकिन इसका दिल कहीं नहीं लग रहा था। कभी लगता है यूसुफ हंस रहा है तो कभी इसके पास से गुजरने की आहट महसूस होती, तो कभी लगता है इसकी आवाज आ रही है। पूरी रात इसके कश्मकश में ही कट गई थी। कभी दिल चाहता कि एक बार इसकी बात सुन ले, तो कभी दिल चाहता कि इस बेईमान की एक ना सुने। पर मुसीबत यह थी कि दोनों ही सूरतों में तकलीफ इससे ही बर्दाश्त करनी थी। खुद से लड़ते लड़ते वह थक गई थी। आज अगर टेस्ट का रिजल्ट ना आना होता तो वो कभी ना आती। इस वक्त यूसुफ का सामना करना इसे दुनिया का मुश्किल तरीन काम लग रहा था, लेकिन बहरहाल अब इसे ये करना ही था।
वो ऑडी के बाहर बैठ गई थी, अभी रिजल्ट नहीं लगा था और बहुत से स्टूडेंट भी वहां इंतजार कर रहे थे। जब सबा इसके पास आई थी। तुम ठीक हो? मुझे कुछ हुआ था? शानजे ने हैरान होते हुए पूछा था। अरे कल वो, सबा ने बात बीच में ही छोड़ दी थी। वो कल की बात थी। शानजे का लहजा स्पॉट था। मैं मानती हूँ इसने गलत किया, पर शानजे मुझे लगता है कि तुम्हें एक बार यूसुफ की बात सुननी चाहिए। मुझे इस बारे में कोई बात नहीं करनी। शानजे ने दो टोक जवाब दिया था। प्लीज शानजे, इतनी सख्ती ना बनो, हम इंसान हैं, गलतियां इंसानों से ही होती हैं। इससे भी हो गई, पर इसे माफी मांगने का एक मौका तो दो। सबा तुम मेरी दोस्त हो या उसकी? शानजे नाराजगी से पूछा था। शानजे तुम किस तरह बात कर रही हो? सबा इसके अंदाज पे हैरान हुई थी, क्योंकि इस वक्त इसकी वकील ज्यादा लग रही हो तुम। शानजे ने टिकासा जवाब दिया। तभी ऑडी खुलने की अनाउंसमेंट हुई थी। वो अपना बैग लेते वहां से उठ गई थी। इसका गुस्सा अभी तक बरकरार था। सबा ने इसे दुख से जाते हुए देखा था। वो ऑडी में दाखिल हुई तो तकरीबन पूरी ऑडी फुल थी। ऑडी में टेस्ट के रोल नंबर्स के हिसाब से बिठाया गया था और फिलहाल सिर्फ एक सीट ही खाली थी और वो सीट इसके दुश्मन जान वाली साथ वाली सीट थी। इसे यकीन नहीं आया था कि किस्मत ऐसे भी इम्तिहान लेती है। तभी ऑडी में खड़े प्यून ने इसके इस रोल नंबर की स्लिप ली थी और इसकी सीट की तरफ इशारा किया था और वही सीट थी जिस पे बैठने का वो सोच भी नहीं सकती थी। यूसुफ के बराबर वाली गुस्सा तो शानजे को बहुत आया, पर फिलहाल वो कोई रिस्क नहीं लेना चाहती। तभी मरे मरे कदमों से चलती हुई यूसुफ के बराबर आ बैठी थी। दिल में पूरा इरादा किया था कि अगर यूसुफ ने एक लफ्ज भी बोला तो वह बिना लिहाज के इसे खरी खरी सुना देगी। शानजे इंतजार करने लगी थी वो कब बोलेगा, लेकिन खिलाफ तवक्को इसने कुछ नहीं कहा था और ये बात इसे मजीद गुस्सा दिला रही थी। माइक में मिस कलसूम की आवाज़ आ रही थी। अब से कुछ देर में रिजल्ट स्क्रीन पे आप रिजल्ट देख सकेंगे और वही रिजल्ट नोटिस बोर्ड पे भी लगाया जाएगा ताकि जो स्टूडेंट आज नहीं आए वो बासानी अपना रिजल्ट देख सकें। जैसे कि हमने पहले ही कहा था कि टॉप चालीस स्टूडेंट चुने जाएंगे, बीस सीनियर्स और बीस जूनियर्स, और ये चालीस स्टूडेंट मिलकर टीम्स बनाएंगे, यानी कि क्विज में परफॉर्म करेंगे। बीस टीम जिनमें से अगले राउंड में सिर्फ जीतने वाली दस टीम्स ही परफॉर्म करेंगी। स्टूडेंट्स का जोश देखने वाला था, पूरा हॉल तालियों से गूंज रहा था। एक बार फिर मिस कलसूम की आवाज़ उभरी थी। वादे के मुताबिक सरप्राइज का वक्त आ गया था और वो ये कि अगला टास्क यानी क्विज आप एज अ टीम ही परफॉर्म करेंगे और टीम ना आप बनाएंगे और ना ये टीम हम बनाएंगे। आपके मार्क्स जिन दो लोगों के मार्क्स के एक जैसे होंगे वो एक साथ एक टीम के बतौर परफॉर्म करेंगे। हर टीम में एक सीनियर और एक जूनियर स्टूडेंट शामिल होगा। हॉल में तालियों की आवाज़ गूंजने लगी थी। स्क्रीन ने रिजल्ट चलना शुरू हो गया था। पहले सीनियर स्टूडेंट का नाम आता और फिर रोल नंबर के बाद जूनियर स्टूडेंट का। रिजल्ट तो अनोखा अंदाज में शो किया जा रहा था जिससे तमाम स्टूडेंट की तवज्जो अपनी जानिब खींच ली थी। हर शख्स अपनी जगह सांस रोके अपने नाम का मुंतज़िर था। अब सिर्फ छह नाम बाकी थे। सबसे पहले नाम उभरा था शाहनवाज का, जिसके मार्क्स इतने ज़्यादा थे कि सब हैरान थे कि फर्स्ट आने वाले स्टूडेंट के मार्क्स कितने ज़्यादा होंगे।
स्क्रीन के दूसरे हिस्से पे मारिया का नाम उभरा था। दोनों के सेम मार्क्स से थर्ड पोजीशन लेते हुए दोनों की एक टीम की तरह परफॉर्म करने वाले थे। हाल में तालियों का शोर गूंज रहा था, लेकिन शांसे के दिल पे अच्छी मायूसी छा रही थी। वो जानती थी कि इतने टफ कंपटीशन में पोजीशन लेना काफी मुश्किल है, जबकि यूसुफ नहायत पुरसुकून से बैठा हुआ था, जैसे वो रिजल्ट पहले से जानता, और यही इत्मीनान शांसे का गुस्सा बढ़ा रहा था। स्क्रीन पे दोबारा नाम उभरा था। नाम इस दफा वारिस का था, जिसने दूसरी पोजीशन गेन की थी। स्क्रीन के दूसरे हिस्से में नाम उभरने लगा था। हाल में बैठे दो लोगों ने दुआ की थी कि शानजे ने अपना नाम आने की और यूसुफ ने इसका नाम ना आने की। स्क्रीन पे नाम उभरा, दोनों ही हैरान रह गए। दोनों में एक की दुआ कबूल हुई थी और दोनों अब एक दूसरे की शक्ल देखने में मसरूफ थे। हाल में तालियां बज रही थी। फर्स्ट पोजीशन का नाम रिजल्ट अनाउंस हुआ था। तभी मिस कलसूम ने माइक में पूछा था, एनी गेस? और पूरे हाल में सिर्फ एक ही नाम गूंजा था, यूसुफ, यूसुफ, यूसुफ। स्टूडेंट का शोर बढ़ रहा था, जबकि यूसुफ सिर्फ शानजे को देख रहा था और शानजे यूसुफ का। दोनों इस बात से बेखबर थे कि स्क्रीन पे यूसुफ का नाम चमक रहा है, जबकि यूसुफ को इस बात की अब कोई फिक्र नहीं थी कि स्क्रीन पे आने वाला नाम किसका है। और वो दोनों मुस्तकिल मुस्तकिल एक दूसरे को ही देख रहे थे, इस बात की परवाह किए बगैर कि यहीं पास कोई है जो इन दोनों को साथ बैठा देखकर खुश नहीं है। जलन है, हसद की आंच इतनी ज्यादा थी कि ना चाहते हुए भी दर्द आंसू बनकर रानिया की आंखों में बह निकले थे, क्योंकि वो नहीं जानती थी। लेकिन जब भी वो दोनों को साथ देखती थी तो इसकी हालत ऐसी ही हो जाती थी। बिना मकसद वो अपना मुकाबला शानजे से करने लगी थी। क्या था इसमें? हर लिहाज से वो रानिया से कम थी। ना फैमिली बैकग्राउंड, ना क्लास, ना कोई सोशल सर्कल, आम से कपड़े, फैशन सेंस कुछ भी नहीं था इसमें। और यूसुफ जैसे हिंदू सोम बंदे की डिजर्व करती है। और हैरत तो इससे यूसुफ पे थी कि कितनी लड़कियां थी जो इस पे फिदा थी, इसकी एक नजर पाने के लिए मरी जाती थी, पर इसने कभी किसी लिफ्ट नहीं करवाई थी और अब कराई भी तो किसे, शान से साथ एक इंतहाई आम लड़की को, सांवली रंगत, आम सांवली, और फिर भी यूसुफ इसको देखकर सब कुछ भूल जाता था। यही वजह थी कि वह शान से हसद करने लगी थी, इस बात से बिल्कुल बेखबर कि हसद एक ऐसा सांप है जो जिसके अंदर पलता है सबसे ज्यादा इसी को डसता है। तो क्या लगता है आप सबको जो यूसुफ की टीम का दूसरा मेंबर बनने वाला है? मिस कलसुम की आवाज ने रानिया की सोचों का सिलसिला तोड़ा था। एक बार फिर हॉल में बैठे दो लोगों ने दुआ की थी, एक ने शानजे का नाम ना आने की और एक ने इसका नाम आने की। जगह वही, हालात वही, दुआ वही, लेकिन इस बार दो लोग, रानिया और यूसुफ थे। कबूलियत का वक्त आकर गुजर गया था, दुआ कबूल हो गई थी और दोनों वो दोनों जो पिछले ढाई मिनट से एक दूसरे को एक ही पोज में देख रहे थे, बिलाखिर इनमें हलचल हुई थी और यह हलचल यूसुफ की मुस्कुराहट ने की थी। शानजे ने कुछ हैरानी से इसे देखा था। है ना कोई नफ्सियाती इंसान, शानजे ने दिल में बोला था। वैसे ही इसे दुख था वारिस के साथ नाम ना आने का। इसका सीधा सीधा मतलब यही था कि वो इस कंपटीशन से आउट है। ऊपर से यूसुफ की जानलेवा मुस्कुराहट, उफ।
लेकिन वो तो हंसेगा, और क्यों ना, क्योंकि हमेशा की तरह इसका नाम जो आ गया था स्क्रीन पे यूसुफ की टीम के साथ मेंबर का नाम अब चमक रहा था। लेकिन अब की बार दोनों को कोई फिक्र नहीं थी क्योंकि शानज़े नाउमीद हो गई थी, जबकि यूसुफ के चेहरे पे सुकून ही सुकून था, जैसे वो जितना जानता था कि शानज़े का नाम ही आने वाला है। शानज़े का दिल चाहता कि वो उठकर कहीं भाग जाए। सही कहा था सबने कि वो दिल में खुद को ही कोस रही थी, जबकि हॉल में बैठा हर शख्स हैरान था। लेकिन शानज़े को फिक्र थी तो सिर्फ यूसुफ की बेवजह हंसी की कि वो जाने वाली नजरों से इसे देख रही थी। तभी यूसुफ ने स्टेज की तरफ उंगली से इशारा किया और एन इसी वक्त मिस कुलसूम की आवाज माइक पे आई थी, First position goes to Miss Shanzay Ehsan. और शानज़े पे तो हैरतों के पहाड़ गिर पड़े थे। वह बेयकीनी के आलम में कभी स्क्रीन की तरफ देखती तो कभी यूसुफ को। तो क्या यूसुफ पहले से जानता था? ये तो मुमकिन ही नहीं था। तो फिर क्या इसे मुझ पर, नहीं नहीं, ये नहीं हो सकता। तो ये तो इसने खुद नहीं सोचा था कि वो फर्स्ट पोजीशन ले सकती है। वो तो स्क्रीन पे वारिस के साथ सफिया का नाम देकर नाउमीद हो चुकी थी। सफिया अच्छी कॉम्पिटिटर थी, पर इतनी अच्छी ये नहीं सोचा था। फर्स्ट पोजीशन तो इसके वहमो गुमान में भी नहीं थी, लेकिन किस्मत ने भी अजीब दुराहे पर ला खड़ा किया था। इस वक्त इसे समझ नहीं आ रही कि वो हंसे या रोए। वो अपनी कामयाबी की खुशियां मनाई या फिर यूसुफ के साथ टीम होने का सोग। तभी स्पीकर में मानूस सी आवाज गूंजी थी, मुझे यकीन है आप सब बेहतरीन तुलबा हैं, आप में से कोई किसी से कम नहीं है, इसीलिए मैं आप सबके शुक्रगुजार हूँ, क्योंकि आप लोगों के प्यार और मोहब्बत से ही हम ये कंपटीशन अरेंज करने जा रहे हैं। मुझे उम्मीद है आप सब भरपूर तरीके से शामिल होंगे और जो अब कंपटीशन का हिस्सा नहीं है वो अपने साथियों को खूब सपोर्ट करेंगे। अब से ठीक दो दिन बाद आपको यहीं क्विज कंपटीशन में आना है। जीतने वाली दस टीम्स आगे मूव करेंगी और अगला सरप्राइज भी आपको क्विज रिजल्ट के बाद बताया जाएगा। ओ के शोर के साथ हाल में तालियां बजने का शोर भी अमेज हुआ था जब मिस कुलसूम अनाउंसमेंट पूरी करके नीचे उतर आई थी। मुबारका मुबारका महक और ज़ारा, सबा ने एक साथ कहा था, जबकि सबा ने मोहब्बत से शानज़े को गले लगाया था। Thank you Saba. शानज़े को शर्मिंदगी हुई थी, कल जैसे इसने सबा को झाड़ा था। इसे बिल्कुल उम्मीद नहीं थी कि सबा आज इससे बात करेगी, लेकिन इसके रवैये से कहीं भी कोई नाराजगी नजर आई नहीं थी। वाह शानज़े, मान गए तुमने, जो बोला वो कर दिखाया। We are really proud of you, Zara ने चहकते हुए कहा था। हाँ भाई, सच में तुमने कमाल कर दिया ना, सफ़े वन किया बल्कि पोजीशन भी ली, और ना सिर्फ पोजीशन ली बल्कि यूसुफ के साथ टीम बनाने में भी कामयाब हो गई। अब तो कोई भी तुम्हें जीतने से नहीं रोक सकता। और यूसुफ जो तुम्हारा पार्टनर है, महक ने काफी पुरजोश अंदाज में कहा था, क्योंकि वो यूसुफ के मदाहों में से एक थी और ये बात इन तीनों से ढकी छुपी नहीं थी। शानज़े को मुंह का नक्शा बिगाड़ गया था यूसुफ के नाम से ही, और ये सबा ने खूबी महसूस किया था। लेकिन फिलहाल वो ज़ारा और महक के साथ कुछ सामने बात नहीं करना चाहती थी, इसीलिए सबा ने दोबारा से चीट का पॉइंट रेस किया था ताकि शानज़े की जान छूट जाए, और वो इसमें कामयाब भी हो गई थी।
क्योंकि वो तीनों सब कुछ भूल भाल के इससे ट्रीट मांग रही थी। चलो मेरी बहनों, चलो। शानजे ने हार मानते हुए कहा था, इसीलिए वो सब कैंटीन की तरफ चल दी थी। कंग्रेचुलेशन, रानिया ने आगे बढ़कर मुबारकबाद दी थी यूसुफ को। इसके बाद मोहसिन और उमर ने भी रवायत को दोहराया था। अब ये बताओ ट्रीट कहाँ दोगे? रानिया ने कैंटीन में यूसुफ के बराबर बैठते हुए कहा। ट्रीट किस बात की? यूसुफ ने मसनूई हैरानगी से पूछा। मत तुम अच्छी तरह जानते हो। रानिया ने इसके बाजू पे मुक्का मारा था। अरे यार आराम से, जान लोगे क्या? हाँ ले लूंगी, अगर तुमने ट्रीट ना दी तो। अब की बार शान से बाल बिगड़ गए थे। उफ, तुम भी ना बच्चों की तरह जिद करती हो, सारी मेहनत तो मैंने की है, तुमने क्या किया है? यूसुफ ने रानिया के माथे पर उंगली से नोक किया था। मैंने तुम्हारे जीतने की दुआ जो की है। वाह, मुझे नहीं पता था आजकल दुआएं बड़े फरोख्त हैं। वैसे फिर तो तुम अपना कारोबार ही शुरू कर सकती हो, नहीं? आओ आओ दुआएं ले लो, बदले में ट्रीट दो। यूसुफ ने काफी प्रोफेशनल अंदाज में आवाज लगाई थी और वह मुसलसल रानिया की टांग खींच रहा था। ओके, नहीं देनी तो मत दो, कंजूसी कहीं के, बात ना करना मुझसे। और वो गुस्से में खा जाने वाली नजर से इसे देखने लगी। तभी यूसुफ ने इसका हाथ पकड़ कर रोका था। तुम भी ना आजकल छोटी छोटी बातों पर नाराज हो जाती हो। चलो आज शाम को तुम्हारी ये ख्वाहिश पूरी कर दी जाएगी। खुश? मैं नहीं मानने वाली ऐसे। रानिया ने मुंह फुलाया था और वो और यूसुफ बचपन के दोस्त थे, वो जानती नाराजगी यूसुफ की कमजोरी है। जब कोई इससे नाराज होता था इस वक्त इस ये सुकून से नहीं आता था जब तक वो इसे मना ना ले, और इस वक्त वो इस बात का पूरा फायदा उठा रही थी क्योंकि इसने सामने से आते शानजे और इसके ग्रुप को देख लिया था और यही सबसे बेहतरीन मौका था शानजे को अपनी अहमियत जताने का। तभी इसने मासूमाना अंदाज में बोला, ठीक है पहले तुम कान पकड़कर सॉरी बोलो। ओके ठीक है ये लो, सॉरी। यूसुफ ने कान पकड़े थे। इसी दम यूसुफ की नजर शानजे पे पड़ी थी जो जाने कब कैंटीन में आई थी और खिलाफ तवक्का इसी को देख रही थी। जाने क्या था शानजे की आंखों में जो यूसुफ ने पल भर में ही रानिया का हाथ छोड़ दिया था, लेकिन शानजे मुंह मोड़ चुकी थी और इस बात ने काफी हद तक रानिया को तस्कीन पहुंचाई थी। वो जो करना चाहती थी बहुत महारत से कर गुजरी थी और फिलहाल इसके लिए बहुत था कि शानजे यूसुफ का मुंह तक नहीं देखना चाहती थी। ठीक है मैं चलती हूँ, शाम में मिलते हैं। रानिया ने अपना बैग उठाया और वो चल पड़ी थी। वो सब बाहर की तरफ बढ़ गए थे। एंड इस वक्त शानजे का ग्रुप भी कैंटीन से बाहर जा रहा था। मुबारक हो। रानिया ने शानजे की तरफ हाथ बढ़ाया था। थैंक यू। ना चाहते हुए भी शानजे इसका हाथ बढ़ा हुआ हाथ थाम लिया था। वेल, तुमने काफी अच्छा स्कोर गेन किया। रानिया ने इसकी तारीफ की थी, लेकिन शानजे को वो हजम नहीं हो रही थी क्योंकि वो रानिया को अच्छी तरह जानती थी। इस हिसाब से तो इस वक्त रानिया को आग बरसानी चाहिए थी, लेकिन यहाँ तो मौसम बाहर था। थैंक यू सो मच। इस बार शानजे ने काफी हम्बली जवाब दिया था। काफी मेहनत की होगी ना तुमने इस कंपटीशन के लिए, लेकिन अब बेफिक्र हो जाओ क्योंकि यूसुफ जो तुम्हारे साथ है वो कभी किसी कंपटीशन में नहीं हारा। रानिया ने मुस्कुराकर शानजे की तरफ देखा था। जाने क्यों पर शानजे को इसकी हंसी जहर लगी थी। मुझे ये कंपटीशन जीतने के लिए किसी की जरूरत नहीं है और यूसुफ की तो बिल्कुल नहीं। इनफैक्ट मैं इसके साथ इसमें तो क्या किसी भी क्विज कंपटीशन में शामिल नहीं होना चाहती। चलो ऑल द बेस्ट। रानिया आगे बढ़ गई थी। इसने यूसुफ को करीब आते देख लिया था।
शान से कॉन्ग्रेचुलेशन पीछे आते यूसुफ ने कहना चाहा था, पर शान से पाँव पटक कर चली गई थी। यूसुफ ने अफसोस से जाते देखा था। असलम कमरे में यहाँ से वहाँ फिर रहा था। चेहरे पे काफ़ी परेशान मालूम होता था। अम्मा और आमना बहुत देर से इसे देख रही थी, जो यहाँ से वहाँ चक्कर काट रहा था। वो दोनों जानती थी वो क्यों परेशान है, लेकिन किसी ने भी इसको बुलाने की कोशिश नहीं की थी। तभी वो थक हार कर इनके पास आ बैठा था। अम्मा अम्मा मैं बहुत परेशान हूँ। इससे खुद ही अम्मा को पुकारा था। अम्मा और आमना दोनों एक दूसरे की तरफ़ मुतवज्जह थी। अम्मा कुछ तो बोल, क्या करूँ? मैं बहुत परेशान हूँ। साहब तो बड़ा ही सीधा आदमी था, मेरी बातों में आ जाता था, पर इसका बेटा वो बहुत चालाक निकला। मुझे लगा था टांग अकड़ कर खुद ही, मुझे लगा था खुद ही तंग आकर वो आ जाएगा, पर देख आज दो हफ़्ते हो गए हैं, फ़ोन आया और ना ही इसका फ़ोन। देख असलम, पहले भी कहा था, अब भी कहती हूँ, बता दे सच, ना धोखा दे। अम्मा ने कहना शुरू किया। अम, ऐसा ना हो कि बड़ी भारी कीमत चुकानी पड़े। अम्मा मैं कब धोखा दिया है? असलम ने कमज़ोर आवाज़ में कहा था। बेटा लेकिन तूने सच भी तो नहीं बताया, क्या ये धोखा ना हुआ? अम्मा ने असलम के सर पर हाथ फेरा था, जो इसने बुरी तरह झटका था। अम्मा तो क्यों नहीं समझती, बहुत है इसके पास, इसे कुछ पैसों की कमी नहीं होगी। अम्मा तू मेरी बात मान जा। देख बेटा, इंसान जो बोता है इसे वही काटना होता है। आज तक ऐसा ना हुआ कि किसी ने किक्कर बोया और इसकी जगह आम खाया। तूने धोखा दिया है और एक ना एक दिन तेरे पास लौट आएगा। बेटा हराम करने से औलाद हराम की नहीं होती, बल्कि हराम की कमाई खाने से औलाद हराम की होती है। तो क्यों भूल जाते हैं हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही कहा है, और वो हम में से नहीं है जो धोखा दे। देख अम्मा, मैं मानता हूँ ये सब बातें, लेकिन आज के ज़माने में ये सब नहीं होता, कोई मकाफाती अमल नहीं होता। तू देख लोग कितने काले काम करके पैसा कमा रहे हैं, कहाँ कहाँ पहुँच गए हैं। बेटा अल्लाह की लाठी बेआवाज है। बेटा देर सवेर हो सकती है पर टल नहीं सकता। कभी कभी कुछ चीज़ें बहुत देर से पलटती हैं, लेकिन वो लौट कर ज़रूर आती हैं, जैसे कि मजलूम मजलूमों को दिया जाने वाला धोखा। बस अम्मा, मैं आखिरी बार कह रहा हूँ, अगर तूने मेरी बात ना मानी तो मैं अपनी जान दे दूँगा। अम्मा ने तासुब से अपने इकलौते बेटे को देखा था और सोचा था कहाँ कमी रह गई थी इनकी परवरिश में, जो वो ऐसा हो गया था। इनके होने तो कभी इन्होंने तो कभी इन्हें हराम का निवाला तक नहीं खिलाया था, तो फिर कहाँ से इसके खून में ये सब शामिल हुआ? मैम क्या मैं अंदर आ सकती हूँ? शानजे ने मिस कलसूम के रूम के दरवाजे पे पहुँचा। जी जी शानजे आए। उन्होंने बहुत मोहब्बत से शानजे को पुकारा था। मैम आई थिंक आप बिजी हैं, मैं बाद में आ जाऊंगी। शानजे ने सर मुस्तंसर को वहां देकर कहा था। नहीं शानजे, ऐसी कोई बात नहीं, आप बोलें। इनका लहजा इतनी शफकत लिए हुए था कि शानजे को समझ नहीं आया था कि बात कहाँ से शुरू करें। मैम वो दरअसल वो हिचकिचाई थी। क्या हुआ भाई, इतनी होनहार स्टूडेंट को चुप क्यों लग गई? सर मुस्तंसर ने इसे हौसला बढ़ाया था। वो जानते थे कुछ बहुत परेशान कुन बात है, इसलिए वो कंफ्यूज हो रही है। मैं मैं पार्टनर चेंज करना चाहती हूँ, मैं यूसुफ के साथ इसमें पार्टिसिपेट नहीं लेना चाहती। शान से एक ही लाइन में कॉलम बात पूरी की थी। वहां बैठे दोनों लोगों को सदमा लगा था। लेकिन क्यों शान से, आप दोनों से तो हमें कितनी उम्मीदें हैं। सर मुस्तंसर ने इसे बोला।
तो वो कुछ शर्मिंदा हुई थी। सर बस मैं यूसुफ के साथ इसने बात बीच में ही छोड़ दी थी। शानज़े यूसुफ एक अच्छा स्टूडेंट, मैं मानता हूँ इसकी सरगर्मियाँ कभी कभी परेशानी का बायस बनती है, लेकिन फिर भी वो एक बेहतरीन तलबा में से एक है। अगर सिर्फ वो वजह है तो यकीन करो इसकी पूरी जिम्मेदारी मैं लेता हूँ, सर मस्तन सर ने बारे में मान से कहा था। शानज़े को रश्क आया था यूसुफ पे। कितना लकी है ना, कितना चाहते हैं इसे सब, इसने दिल में सोचा था। नहीं सर ऐसी कोई बात नहीं है, मैं बस मेरी और इसकी टीम नहीं हो सकती। टीम में अंडरस्टैंडिंग होना ज़रूरी है और मुझे नहीं लगता हम दोनों में एक साथ एक अच्छी टीम की तरह काम कर सकते हैं। शानज़े लेकिन इस बारे में तो हम यूसुफ से ही बात कर सकते हैं, मैम कलसूम पूरी बात में पहले ही दफ़ा बोली थी। नहीं मैम, मुझे नहीं लगता इसकी ज़रूरत है। शानज़े को कहते हुए बहुत दुख हुआ था। मैम कलसूम और सर मस्तन सर ने इससे खास अकीदत थी। ठीक है शानज़े, लेकिन पार्टनर चेंज नहीं हो सकते, बात सूरत दीगर आपको डिस्क्वालीफाई करना पड़ेगा, सर मस्तन सर ने काफ़ी दुख भरे लहजे में कहा था। ठीक है सर, मुझे मंजूर है। सामने बैठे दोनों लोग हैरान रह गए थे। शानज़े आप अच्छी तरह सोच लें, फिर कल तक हमें इन्फॉर्म कर दें, मिस कलसूम ने इससे कहा था। मैं जानती हूँ कि आखिरी फैसला आप ही का होगा और वो हमारे लिए काबिल कबूल और एहतराम भी है। आप पे कोई जोर ज़बरदस्ती नहीं है, आप एक अच्छी स्टूडेंट है और मैं नहीं चाहती कि किसी इख्तलाफात की बिना पर आप ये चांस मिस कर दें। अपनी बात के आखिर में वो अपने मखसूस स्टाइल से मुस्कुराई थी। Thank you ma'am. वो रूम से बाहर निकल आई थी जब सर मस्तंसर ने किसी को कॉल मिलाई थी। शानज़े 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 रुको यार प्लीज। यूसुफ इसके सामने खड़ा हुआ था। शानज़े प्लीज मैं तुमसे बात करना चाहता हूँ। वो दोबारा पढ़ने लगी थी। यूसुफ ने फिर से इसे रोका था। लेकिन मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी, शानज़े ने मुंह बना के बोला था। प्लीज शानज़े मुझे माफ कर दो, मैं मानता हूँ मुझसे गलती हो गई, मैं शर्मिंदा हूँ। अच्छा किस किस गलती के लिए माफी मांगोगे यूसुफ? किस किस गलती का मतलब? वो हैरान हुआ था। ज्यादा मासूम मत बनो, तुम जानते हो। मैं कुछ नहीं जानता, तुम बताओ। ओह अच्छा, मेरे पास वक्त नहीं है, तो फिर अल्लाह हाफिज। वो कहती हुई आगे हुई थी। शानज़े प्लीज यार बताओ मुझे क्या हुआ है। यूसुफ का सर सचमुच चकराया था। अभी तो एक मसला हल नहीं हुआ था। तुमने जानबूझकर मेरे जैसा स्कोर किया है ना, ताकि मैं और तुम एक टीम में हो। इसने इंतहाई बेतुकी बात की थी। कुछ पल तो यूसुफ इसका मुंह ही देखता रह गया था। व्हाट? अरे your in senses, मैं ये सब क्यों करने लगा? इसीलिए तुमने अपना पार्टनर चेंज करने के लिए गई थी। वो मुझे नहीं पता, पर ये तुम्हारी साजिश है। शानज़े का झटका लगा था जिसे इसने कवर किया था। हाँ हाँ मैं तो अमेरिका हूँ जो सब कुछ ही मैं करता हूँ, यूसुफ ने जलकर कहा था। और तुम ठहरी बेचारी पाकिस्तानी जिसको अपनी तो कोई अक्ल ही नहीं है। किसी ने कुछ कहा और मान लिया। यूसुफ ने चोट की जबकि शानज़े घबराई थी। क्या यूसुफ जानते कि मुझे किसी ने, इसने दिल में सोचा था।
देखो यूसुफ, बकवास मत करो, मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी। इसने यूसुफ को क्रॉस करने की कोशिश की थी, लेकिन यूसुफ ने झटके से इसका हाथ पकड़कर अपनी तरफ खींचा था। शानज़े इसके लिए तैयार नहीं थी, इसलिए अपना तवाज़ुन बरकरार न रख सकी, लेकिन यूसुफ ने इसे दीवार के साथ लगाया था। मसला क्या है तुम्हारे साथ? आराम से बात नहीं सुन सकती? यूसुफ को कुछ गुस्सा आया था। शानज़े के सारे तबक अच्छी तरह रोशन हो चुके थे। शुक्र है इस हिस्से में स्टूडेंट का रश नहीं था, वरना मानता हूँ गलती की है, जो तुम्हारे साथ किया गलत किया। तुम हजार बार कहोगी तो मैं माफी मांग लूंगा, लेकिन तुम्हारे आगे हाथ जोड़ सकता हूँ, कहो तो पाँव भी पड़ सकता हूँ, कहो तो जीना छोड़ सकता हूँ, जो तुम कहोगी करूंगा, तुम जो बोलोगी मानूंगा, लेकिन तुमसे बात करना ये सब मेरे बस से बाहर है। शान से एहसान, इसलिए भूल जाओ कि तुम ऐसा कर सकती हो। तुम जिस रास्ते जाओगी मुझे ही पाओगी, क्योंकि मैं अपना रास्ता जुदा नहीं कर सकता। तुम चाहे इसे जो भी नाम दो, लेकिन मैं तुमसे। यूसुफ कहते कहते रुक गया था, जबकि शान से आंखें फाड़े से देखने में मसरूफ थी। जहां तक बात है स्कोर की, तो एक बात अपने छोटे से दिमाग में अच्छी तरह बिठा लो, रिजल्ट किसी को भी मालूम नहीं था सिवाय मिस कलसूम और सर मुस्तंसर और डीन साहब के। तो बोलो अब तुम्हें इन तीनों पे किस पे शक है? शान से मुझे पूरा यकीन है तुम पे और तुम्हारी काबिलियत पे, तुम अच्छा स्कोर करोगी। क्या तुम्हें नहीं था जो तुमने ये सब सोचा? शानज़े नजरें चुराई थी। वो जानती थी वो तीनों ही अपने प्रोफेशन से कितना ईमानदार हैं। शानज़े हर रात की सुबह होती है, ऐसे ही हर गलती की माफी भी होती है। सब सामने वाले के दिल में आपके लिए गुंजाइश होना चाहिए। तो क्या मैं ये समझूं मेरे लिए तुम्हारे दिल में कोई जगह नहीं है? यूसुफ की आंखें इसकी सच्चाई बोल रही थी, इसकी शर्मिंदगी, इसकी तड़प इसकी आंखों से साफ जाहिर थी। लेकिन कितना कुछ बोल के शानज़े सच का सामना नहीं करना चाहती थी। इसका गुस्सा, इसकी जिद आड़े आ रही थी। यूसुफ इसका जवाब जान गया था, इसीलिए इसका हाथ छोड़ दिया था। शानज़े मैं जानता हूँ माफी मांगना आसान है, माफ करना मुश्किल। प्लीज एक बार अपने दिल से पूछो, क्या वो मुझे माफ करने पे तैयार नहीं है? यूसुफ रुका नहीं था, चल गया, चला गया था। इससे ज्यादा वो बर्दाश्त नहीं कर सकता था। वो नहीं चाहता था कि इसकी नम आंखें शानज़े के सामने इसके जज्बात का ऐलान कर दें। शानज़े थके थके कदमों से घर की तरफ चल दी थी। कहाँ गया था? मोहसिन ने मशकूक सा पूछा था। कहीं नहीं, कहाँ जाना है? यूसुफ का लहजा कुछ अजीब सा था। अबे ओए, ज्यादा ड्रामे नहीं, पूछा है जो वो बता। देवदास कहीं का? मोहसिन ने झड़का था। अरे यार तुझे कोई काम नहीं है, जब देखो नाम देता रहता है। कहाँ जाना है तुझे पता तो है। यूसुफ भी चिढ़ गया था। ओह सॉरी, मैं तो भूल ही गया था। मुल्ला की दौड़ मस्जिद तक और यूसुफ की दौड़। मोहसिन के अल्फाज यूसुफ के घूरने की वजह से बीच में ही रह गए थे। अच्छा चल ये बता, मसला हल हुआ के वो मानी? तुझे क्या लगता है? यूसुफ ने उल्टा सवाल किया था और शानज़े ही क्या जो आसानी से मान जाए। देख यूसुफ, बात इतनी छोटी नहीं है कि वो आसानी से मान जाए, ये तो तू भी जानता है और मैं भी मानता हूँ, पर क्या करूँ, ये दिल नहीं मानता ना। तुझे पता है मैडम अपना पार्टनर चेंज करने गई थी।
एक बार, सिर्फ एक बार माफ करके देखे, सारी जिंदगी इसको मौका नहीं दूंगा फिर से नाराज होने का। ओह, बड़ी लंबी प्लानिंग है। यूसुफ की ऐसी हालत देखकर मोहसिन को हंसी आ गई थी और इसकी हंसी में जल्दी का तेल का काम किया था। और तू क्या हर वक्त दांत निकालने लगता है? यूसुफ गुस्से में बोला था। तेरी हालत देखकर ना एक शेर याद आया, सुनाऊं क्या? मैं मना करूंगा तो क्या नहीं सुनाएगा? यूसुफ ने सवालिया नजरों से देखा था। ये भी है, ले तो फिर सुन। इब्तिदाए इश्क है रोता है क्या, आगे आगे देख होता है क्या। मोहसिन ने दांत नजरों से देखा था और जवाबन यूसुफ ने इसे घूरा था। क्या हुआ, पसंद नहीं आया? नहायत मासूमियत से पूछा गया था। मोहसिन ने चल एक और सुनाता हूँ। <clears throat> मोहसिन ने गला खंगारा था। बस कर दे तो अपनी ड्रामेबाजियां, मैं ठीक हूँ। यूसुफ जानता था ये सब इसे बहलाने के लिए कर रहा है। पक्का? मोहसिन ने कंफर्म किया था। हाँ पक्का। यूसुफ जाने आसमान में क्या तलाश करने लगा था। अगरचे मौसम खुशगवार था, लेकिन यूसुफ के देखने का ताल्लुक इससे ना था। क्या सोचने लगा है? मोहसिन से रहा ना गया तो इसकी हालत अच्छे से समझ रहा था। ये क्या थोड़े दिन पहले तक सोचा था कि इसे कभी सच पता ना चले, जाने कैसा रिएक्ट करेगी, अगर नफरत करने लगी तो कैसे संभालूंगा, कैसे कहूंगा कि मुझे मोहब्बत है इससे। लेकिन अब लगता है जो हुआ सही हुआ। अब कम से कम दिल पे कोई बोझ नहीं है। पता है झूठ की बुनियाद बहुत कमजोर होती है, इसलिए झूठ की बुनियाद पे बनाया गया रिश्ता ज्यादा देर ठहर नहीं सकता। बिल्कुल पानी पे बनाई गई कागज की कश्ती की तरह जो ज्यादा देर पानी पे तैर नहीं सकती। यूसुफ खामोश हो गया था और यह खामोशी काफी तवील रही थी। तभी मौसी ने इसे पुकारा था। अच्छा सुन, तो परेशान ना हो, मैं शानज़े से बात करता हूँ। मैं इसे सब सच बता दूंगा तो फिर वो। नहीं नहीं, इसकी कोई जरूरत नहीं है, मैं इसे खुद संभाल लूंगा, यूसुफ ने रवानी से कहा था। मैंने इसका दिल दुखाया और इसका भरोसा तोड़ा है तो जोड़ूंगा भी मैं ही, इससे मनाऊंगा भी और बोल दूंगा इसे कि वो जो भी सजा देगी मुझे मंजूर है। गलती मेरी है तो चुकना भी मुझे ही पड़ेगा। चांद तो नाराज है पर मेरी मोहब्बत सच्ची है, वो मान जाएगी और मैं मना लूंगा, इसकी फिक्र ना कर। जानता है ताल्लुक जोड़ना बहुत आसान होता है लेकिन इसको निभाना बहुत मुश्किल, इसलिए अगर निभाने की हिम्मत ना हो तो ताल्लुक जोड़ना ही नहीं चाहिए। और यहाँ तो ताल्लुक मोहब्बत का है, तो फिर बता कैसे ना निभाऊं। यूसुफ का लहजा भारी हुआ था और सवालिया नजरों से मोहसिन को देख रहा था। क्या हुआ, अब तू क्यों ऐसे देख रहा है मुझे? यूसुफ ने मोहसिन को अपनी तरफ देखता पाकर पूछ लिया। कुछ नहीं, बस दिल जीत लिया तूने मेरा, ऐसा मोहसिन ने कहा तो यूसुफ ने इसे गले से लगा लिया। बस कर, मैं शान से नहीं हूँ, छोड़ मुझे, शर्म आ रही है। मोहसिन ने अदाकारी करने की नाकाम सी कोशिश की, जबकि यूसुफ ने इसकी कमर पे जोर से मुक्का मारा था। उफ, मर गया, कितनी जोर से मारा है। चलो अब शाम को पार्टी भी करनी है, यूसुफ कहता गाड़ी की तरफ बढ़ गया था। ओके गाइस, आज के एपिसोड के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा और हमें फीडबैक लाजमी दीजिएगा आपको ये नावल कैसा लगा। फी अमान अल्लाह।